दोस्तों, आप सभी लोगों का I.b gs center में स्वागत है। मेरा नाम है भान, जो इस चैनल पर नया है वो सब्सक्राइब करें। दोस्तों, इस वीडियो को आप 360p mobile की डेटा में देखना, क्योंकि उसी में आपको ये सही से दिखाई देगा और lecture देखने में भी और समझने में भी अच्छा लगेगा। तो आज का जो दूसरा मतलब आज का जो video है दोस्तों, वो practic set, अर्थात जो आज का practic set है वो किस पे आधारित है, अशोक के, अशोक के साम्राज्य पे, यानी कि मौर्य साम्राज्य पर आधारित है ये video. तो अब हम इसे स्टार्ट करते हैं। ये सभी के लिए tgt, pgt, PCS pre, चाहे यूपी का हो, बिहार का हो, बिहार पीसीएस, यूपी पीसीएस प्री के लिए बहुत ही सटीक और चारों सब इस, इस lecture में हम सबसे पहले क्या करने वाले हैं, इस lecture में हमारा काम ये है कि क्वेश्चनों को पढ़ना है सबसे पहले, क्योंकि अधिकतर बच्चे यही गलती करते हैं, एग्जाम में, एग्जाम हॉल में जाते हैं, वहाँ क्वेश्चन प्रेशर रहता है, एक घंटे में 125, 30, 120 ऐसे क्वेश्चन करना रहता है, जाते हैं प्रेशर बहुत ज़्यादा बना रहता है, तेज़ी से पढ़ते हैं और क्वेश्चनों को समझ नहीं पाते हैं और गलत आंसर मार के चले आते हैं। पहला तो एक गलती करते हैं। दूसरा गलती क्या करते हैं एग्जाम हॉल में बच्चे, वो चारों ऑप्शन को तो पढ़ते हैं लेकिन उनका चारों ऑप्शनों पे दिमाग नहीं जा पाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि वो जो पहले पढ़ाई किए रहते हैं वो बच्चे एक ही ऑप्शन को देख के, जो टीचर होते हैं एक ही ऑप्शन बताते हैं और ऑप्शनों के बारे में बताते नहीं, तो उसी प्रकार से आपका दिमाग उसमें रहता है। अगर हम इसीलिए प-, सबसे पहले यहाँ पे पहला काम हम करेंगे क्वेश्चन को अच्छे से डिकोड हम करने वाले हैं, और दूसरा काम ये करेंगे कि जो चार ऑप्शन है चारों ऑप्शन के बारे में क्यों ये मतलब अगर जहाँ पे कि, किस प्रकार से ये क्वेश्चन पूछा गया है और चारों ऑप्शन में क्या-क्या है उनके बारे में थोड़ा-थोड़ा करके, यानी कि पूरा हम lecture लेने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। इसका पहला क्वेश्चन जो है दोस्तों, पहला क्वेश्चन है अशोक के निम्नलिखित किस अभिलेख में दक्षिण भारत के पांच राज्यों का उल्लेख हमें मिलता है। तो अशोक के बारे में कह रहा है, यानी कि अशोक के जो बृहद शिलालेख हैं, बृहद शिलालेख उसमें कह रहा है क्या बृहद शिलालेख च-, च-, वैसे तो तेरह मूलतः है, लेकिन दो अभी नवीन और खोजे गए हैं, उनको उत्तराध यानी उत्तराधिकारी के रूप में उत्तराधिकारी अभिलेख हैं या शेष अभिलेख के नाम से जाना जाता है, वो भी बृहद बृहद अभिलेख के ही अंतर्गत आते हैं। ठीक है, तो हम बात करते हैं, तो इसमें कह रहा है, अब ऑप्शन को हम समझ लिए कि इसमें कौन सा, अ, जो बृहद शिलालेख है अशोक का, जिसमें पांच भारतीय राज्यों का वर्णन हमें देखने को मिलता है।
तो पहला ऑप्शन है शिलालेख दो, शिलालेख पाँच छः, शिलालेख शिलालेख तेरह, शिलालेख सात, ठीक है। तो एक एक करके इसमें हम बात कर लेते हैं। तो एक एक करके अब हम इस पे इनके बारे में जान लेते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहला है दूसरा दूसरा यानी कि शिलालेख नंबर दो, यानी कि दूसरा शिलालेख, या इसी को द्वितीय शिलालेख में भी पूछा जाता है, ठीक है। संस्कृत में भी इसका यूज होता है कि द्वितीय, तृतीय, चार, दस, दुई, द्वादश जैसे बारह, त्रिदश यानी कि तेरहवां शिलालेख, इस प्रकार से भी क्वेश्चन कभी कभी पूछ लेता है। तो दूसरे शिलालेख में किस प्रकार का वर्णन है, एक एक करके हम डिकोड करते हैं इसके ऑप्शनों को। दूसरे शिलालेख में इस आ, कहा गया है, अशोक ने आ, दूसरे शिलालेख में लिखवाया है कि पूरे साम्राज्य में, अर्थात जो उस समय प्रांत थे उस सभी जगह पे डॉक्टरी व्यवस्था यानी कि चिकित्सक व्यवस्था सुचारू रूप से सभी हर प्रत्येक व्यक्ति को उपलब्ध करवा दी गई है। यहाँ तक कि विदेशों में भी अशोक ने उस समय चिकित्सक को भेजा था, ऐसा प्रमाण हमें देखने को मिलता है। तो वो किसमें लिखा गया है ये सब बातें? शिलालेख दो में। शिलालेख छः में इसमें सजग सजग एवं सक्रिय प्रशासन के बारे में बात किया गया है। किसमें? शिलालेख छः में सजग एवं सक्रिय प्रशासन, यही क्वेश्चन पूछता है। सजग एवं सक्रिय प्रशासन किस शिलालेख में दिया गया है? तो छठे शिलालेख में, अशोक के छठे शिलालेख में। अशोक के तेरहवां शिलालेख, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी में कलिंग विजय के यानी कि धम्म विजय के, धम्म विजय, यहीं पे धम्म विजय का वर्णन मिलता है। कहाँ पे? तेरहवां शिलालेख में, अशोक के तेरहवें शिलालेख में धम्म विजय अपनाया जाता है। और क्या क्या मिलता है इसी में? पांच विदेशी राज्यों के बारे में भी चर्चा देखने को मिलती है और पांच भारतीय राज्यों के बारे में भी दे, चर्चा देखने को मिलता है। ये अभी हम पांच भारतीय राज्यों का चर्चा जो है आगे हम इसी में इसी वीडियो में देखेंगे तो उसको हम वहाँ पे बताएंगे। और सातवें शिलालेख में, सातवें शिलालेख में क्या है? सातवें शिलालेख में इसमें वर्णन है कि प्रत्येक धर्म का व्यक्ति एक साथ चार, चार किसी भी जगह पे रह सकता है, यानी कि यानी कि पंथ निरपेक्ष वाला भावना, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि अशोक पंथ निरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष शासन अपना रहा था, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन है, ऑप्शन इसमें सी सही है। क्या? शिलालेख तेरहवां, तेरहवें में पांच देशी राज्यों और पांच विदेशी राज्यों का वर्णन है। सात छठवें शिलालेख में क्या है, सजग एवं सक्रिय प्रशासन के बारे में उल्लेख किया गया है। और द्वितीय शिलालेख में सभी जगह पे, द्वितीय शिलालेख में बहुत सारे वैसे वर्णन है, सभी जगह पे मतलब चिकित्सा को सुविधा उपलब्ध करवाना, सड़क का निर्माण करना, वृक्षारोपण, इन सभी संबंधित चीज़ों का उल्लेख जो है द्वितीय शिलालेख में हमें देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन कह रहा अशोक ने, अशोक के निम्नलिखित उत्तराधिकारी में से किसने देवान प्रिय उपाधि, देवान प्रिय उपाधि का प्रयोग किया? तो क्वेश्चन इसमें क्या है, उपाधि से संबंधित क्वेश्चन ये पूछ रहा है। और किसके बाद, तो यहाँ पे हमें तीन वर्डों पर ध्यान देना है। पहले हम क्वेश्चन को डिकोड करते हैं। एक फर्स्ट है अशोक, दूसरा शब्द है उत्तराधिकारी, तीसरा शब्द है क्या, उपाधि। तो वही कह रहा है कि यहाँ पे पहला यही तीनों शब्द आपस में जुड़े हैं। कैसे, अशोक के उत्तराधिकारी जिसने उपाधि ली, क्या उपाधि, कौन सी उपाधि, देवान प्रिय, देवाना प्रिय उपाधि किसने ली, तो अशोक के वह अशोक का कौन सा उत्तराधिकारी था जो देवाना प्रिय उपाधि लिया। तो एक एक ऑप्शन की बात कर लेते हैं। ए है दशरथ, बी है संप्रति, सी है कुनल और डी जो है सुयस। ये वैसे जो अब ऑप्शनों के ऑप्शनों को भी हम डिकोड करते हैं एक एक करके। दशरथ, दशरथ जो है ये जो हमारे यानी कि बौद्ध साहित्य में महावंश जो पुस्तक है उसमें दशरथ एक हमें सूची प्राप्त हुई है जिसमें मौर्य साम्राज्य के राजाओं की हमें सूची देखने को मिलती है कि इसमें महावंश में, तो उसमें यही दिया गया है दशरथ। दशरथ जो है ये जिस प्रकार अशोक ने क्या, अशोक ने क्या दान किया था, बराबर की गुफा, ठीक है, आजीवक को, उसी प्रकार आजीवक को दशरथ ने भी क्या नागार्जुन की पहाड़ी जो है, नागार्जुन की पहाड़ी को आजीवक को दान दिया था, किसने, दशरथ ने भी। तो ये क्वेश्चन आपस में यहीं पे हम इसीलिए बता दे रहे हैं कि ये दोनों संबंधित हैं गुफा से, यानी कि गुफा दान करने से संबंधित। एक है बराबर, अशोक है जो बराबर से गुफा संबंधित है, दशरथ जो है नागार्जुन गुफा से संबंधित है। और ऑप्शन जो है देवान प्रिय उपाधि जो है एकलौता यही राजा है, यानी कि दशरथ, इसी ने ही उपाधि धारण किया था, ठीक है। तो ऑप्शन इसमें ए सही है। इतना ये हुआ। संप्रति, संप्रति ये भद्रबाहु यानी बृहदत्त के बाद क्या, बृहदत्त के बाद बृहदत्त के पहले यानी कि दशरथ के बाद और बृहदत्त के पहले संप्रति का हमें राज्य देखने को मिलता है। उस समय संप्रति राजा था। कुणाल, कुणाल भी हमें किसी दूसरे स्रोतों में देखने को मिलता है। इसी प्रकार सुयस भी मौर्य साम्राज्य का राजा था, इसका भी विवरण हमें देखने को मिलता है। आगे बात करते हैं अब एक एक करके इसमें लघु ये सब लघु शिलालेख हैं क्या, लाहौरिया, नंदनगढ़, रामपुरवा, सांची, संकिया, ये सब समझ लीजिए एक लघु शिलालेख टाइप के हैं। तो बात कर लेते हैं कह रहा है सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का इसमें मिलान करना, कौ-, कौन सा ऐसा है जो चारों में कि सुमेलित नहीं है, क्वेश्चन ऐसा है। तो ये अशोक के स्तंभ है, ये पशु शीर्ष पर पशु है। तो अशोक के जो हमें साक्ष्य प्राप्त हुए हैं वो शिलालेख, अभिलेख, अब शिलालेख और अभिलेख और स्तंभ लेख है, सप्त स्तंभ अभिलेख, ठीक है। और चार दस शिलालेख के बारे में ऐसे बी एम स्मिथ ने इनको बांटा था एक कैटेगरी करके, इस प्रकार से। अब एक एक करके बात कर लेते हैं। लाहौरिया नंदनगढ़ में कह रहा है जो स्तंभ मिला है उसके शीर्ष पर, यानी कि ऐसे ऐसे होता था ना, ये ये स्तंभ है जो ये शीर्ष पर क्या कह रहा है, जो ये शीर्ष पर इसके ऊपर एक पशु बनता था, तो यही पूछ रहा है जो वो पशु बना था वो कौन सा था। वृषभ, वृषभ और रामपुरवा में सिंह बोल रहा है बना था, सांची में जो है सिंह बना था, और सकिया संकीसा में गज बना था। तो यही चार ऑप्शन है, इसमें देखना है कहाँ पे क्या नहीं बना था। तो लौरिया नंदनगढ़ जो है यही ऑप्शन इसमें सही है। यहाँ पे भी सिंह ही बना था, क्या सिंह ही यहाँ पे भी बना था, यहाँ वृषभ नहीं बना था। कहाँ पे, लौरिया नंदनगढ़ में। अब आगे बात करते हैं, और बाकी सब सही है, इसे अपने दिमाग में छाप लो दोस्तों। इसमें हमने एक नक्शा लिया है यहाँ पे, तो आपको हम दिखा देते हैं थोड़ा सा, थोड़ा सा ये सही से नहीं दिखेगा ये, तो इसमें ये देखिए दे रहा है pillar edict are pillar of Ashoka. जो पिलर ये जो ऐसे पाई खींचा है इसे, वो क्या है, ये अशोक के पिलर है, यानी कि स्तंभ है। और मेजर राग एडिक्ट अशोका जो ऐसे यानी कि एक वर्गाकार यानी कि थोड़ा सा क्या आयताकार में जो बना है एक, वो क्या है, वो अशोक के बृहद शिलालेख हैं। तो हम एक एक करके यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो जैसे ये कालसी हुआ, कालसी में अशोक के बृहद शिलालेख हैं। लघु शिलालेख जैसे ये देखिए लुम्बिनी में और रामपुरवा में, लौरिया नंदनगढ़ इधर साइड में, इधर ठीक है, लौरिया नंदनगढ़ और इधर साइड में वैशाली और पाटलिपुत्र, सारनाथ, इलाहाबाद, यहाँ सब हमें लघु स्तंभ देखने को मिले हैं। लेकिन कालसी, कालसी के बाद हम देखते हैं कहाँ पे, अभी देखते हैं कालसी, कालसी के बाद आपको ये शाहबाजगढ़ी जो है, ठीक है, रानी घाट के पास शाहबाजगढ़ी, तो यहाँ सब बृहद शिलालेख है। मनसेहरा से भी बृहद शिलालेख हमें देखने को मिलता है। ये सब यहाँ सब बड़े बड़े शिलालेख प्राप्त हुए हैं, यानी बृहद शिलालेख। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं इतना बड़ा क्षेत्र था जो ये नक्शा में हमें दिख रहा है थोड़ा सा ईटा कलर का, गेरुआ कलर का, इतना बड़ा मौर्य साम्राज्य था, यहाँ तक मौर्य साम्राज्य स्थापित था, ठीक है।
अब आगे बात कर लेते हैं हम, देख लीजिए इसका यही है लुम्बिनी स्तंभ पे क्या है, आपको यही याद करना है थोड़ा सा इसको, इसीलिए आप अपने दिमाग में छाप लीजिए, नोट से हमने अपना निकाला है। तो ये कह रहा है कुछ ऐसे स्तंभ है जिनके शीर्ष पर पशु, पशु, पशु पक्षी के चित्र बने हैं उन अशोक के स्तंभ में। तो सांची के स्तंभ में पीछे देखे शीर्ष पर सिंह बना है, रामपुरवा का जो अभिलेख है वहाँ पे भी सिंह बना है, और लौरिया अंगराज में गरुड़ शीर्ष बना है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। एक ये अलग है और एक लुम्बिनी जो स्तंभ है वहाँ पे भी अलग देखने को मिलता है। बाकी सभी में लगभग में सिंह यानी कि शीर्ष पर सिंह ही बने हैं, ठीक, सिंह भी सिंह ही बने हैं। सारनाथ में ये सबसे इम्पोर्टेंट है, पूछेगा चतुर्मुखी सिंह किस स्तंभ पे हमें देखने को मिलता है, तो सारनाथ स्तंभ में या सारनाथ स्तंभ में हमें देखने को मिलता है। इसी प्रकार गणु शीर्ष, गरुड़ किसके शीर्ष पर बना है, वो लो, लौरिया अरेराज में बना है। लुम्बिनी स्तंभ ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इस पे अश्व बना है, क्या यानी कि घोड़ा, अश्व इसके शीर्ष पर अश्व बनाया गया है लुम्बिनी स्तंभ पर। लुम्बिनी कहाँ से संबंधित है, ये आपके गौतम बुद्ध के जन्मस्थल से संबंधित है। यहीं पर इसने तेरहवां शिलालेख जो तेरह, या ऐसे भी पूछ सकता है जो तेरहवां शिलालेख है उस पर जो शीर्ष पर स्थापित चित्र पशु पशु का बनाया गया है वो किसका है, तो अश्व का ही। तो इस प्रकार से भी एक क्वेश्चन पूछ सकता है, ऐसा कोई बताया नहीं होगा। आगे बात करते हैं, कह रहा है अशोक ने अपने किस अभिलेख में कलिंग युद्ध, ये इंपॉर्टेंट है, उल्लेख करता है। तो यहाँ पे हमें तीन शब्द यहाँ पे भी हमें देखने हैं कौन कौन से इस क्वेश्चन को डिकोड करने के लिए, अशोक, अभिलेख और कलिंग युद्ध। तो कह रहा है अशोक का कौन सा अभिलेख है जिसमें हमें कलिंग युद्ध का उल्लेख हमें देखने को मिलता है, तो प्रथम प्रथम है जौगढ़ शिलालेख, दूसरा है धौली शिलालेख, तीसरा है रुम्मिनदेई स्तंभ लेख, चौथा है, चौथा इसमें क्या है, चौथा ऑप्शन है शाहबाज, शाहबाजगढ़ी शिल्प राजाज्ञा है, ठीक है। तो एक एक करके इस ऑप्शनों को भी हम डिकोड कर लेते हैं। यहाँ पे इनके ऑप्शनों को हम डिकोड यहाँ पे करने वाले हैं, स्टार्ट करते हैं। जैसे रुम्मिनदेई स्तंभ लेख, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि जो रुम्मिनदेई स्तंभ लेख है यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य गए थे अपने अपने रा, राज्याभिषेक के बीसवें वर्ष का, बीसवें वर्ष कहाँ गए थे, लुम्बनी, रुम्मिनदेई या लुम्बनी जिसे कहते हैं, वहाँ पे गए थे। तो वहाँ पे क्या किए इन्होंने बलि का कर समाप्त कर दिया। लेकिन उस समय बलि और भाग दो कारक हो, होते थे, बलि और भाग, ठीक है। भाग एक कर होता था और एक एक कर होता था बलि। तो बलि को किसने समाप्त कर दिया, अशोक ने। ऐसा रुम्मिनदेई स्तंभ लेख में जानकारी हमें मिलती है। वहाँ पे बलि को समाप्त कर दिया और भाग का, भाग का एक बटा पहले वहाँ छः लिया जाता था तो उसे कम करके एक बटा आठ कर दिया गया। कितना, एक बटा आठ कर दिया गया। तो इसे अपने दिमाग में एकदम छाप लो।
शाहबाजगढ़ी शिल्प, शिल्प राजज्ञा जो है वहाँ से हमें कलिंग युद्ध के बारे में चर्चा मिलती है। कहाँ से? शाहबाज। ये कहाँ, ये कौन सा शिलालेख है? यही है तेरहवां शिलालेख। किसका? अ, क-, अशोक का, ठीक है। धौली शिलालेख और जौगढ़ अभिलेख शिलालेख, इसमें भी कुछ महत्वपूर्ण प्रशासनिक जानकारी हमें देखने को मिलती है। कहाँ से? धौली शिलालेख में और जौगढ़ शिलालेख में भी। ये सब लघु शिलालेख के अंतर्गत आते हैं, धौली और जौगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अशोक के रुम्मिनदेई स्तंभ अभिलेख के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, तो ए है राजा के धर्म के संबंध में उल्लेख है, बी है कलिंग विजय के संबंध में उल्लेख है, सी है ग्राम से प्राप्त कर में कमी लाने के संबंध में उल्लेख है, डी है राजकीय भोजनशाला में पशुवध निषेध के संबंध में। तो एक एक करके यहाँ पे तो ऑप्शन पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो क्या इसमें क्वेश्चन बस यही है कि अशोक के रुम्मिनदेई स्तंभ लेख अभिलेख में के बारे में कौन सा कथन सत्य है, यानी कि क्या लिखा गया है। तो ए क्या कह रहा है? ए कह रहा है राजा के धर्म के संबंध में उल्लेख, राजा के धर्म के संबंध में उल्लेख क्या, तो ये क्वेश्चन गलत है। रुम्मिनदेई वाला में, रुम्मिनदेई में क्या है कि वहाँ पे बलि को समाप्त करके भाग का एक जो बल, बलि कर को समाप्त कर दिया और भाग का जो कर था पहले एक बटा छः था उसे कम करके एक बटा आठ कर दिया गया अपने राज्याभिषेक के बीसवें वर्ष। तो इसमें ऑप्शन जो है ये सी सही है, यहीं पे देखो ये आंसर मिल रहा है, ग्राम से प्राप्त कर में कमी लाने के संबंध में, यानी कि ग्राम से वहाँ जो ग्राम यानी कि क्षेत्र थे वो वहाँ से जो, जो वहाँ कर लिया जाता था तो उनमें, उनमें कमी लाने के लिए वही जो बताया एक भाग का एक बटा आठ भाग एक बटा आठ कर दिए कर का, तो वही कमी लाए। कलिंग विजय जो शाहबाजगढ़ी अभी पीछे हम बात किए, कलिंग विजय तेरहवें शिलालेख में, और राजकीय भोजनशाला में पशुवध निषेध का संबंध वो किस शिलालेख में है अशोक के, तो वो प्रथम शिलालेख में है। राजा के धर्म से संबंधित जो शिलालेख है ये आपका सुवर्णगिरी जो शिलालेख है उसमें भी हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धर्मराज की, धर्मराज भी एक उपाधि है, ठीक है, तो किसने, धर्मराज भी एक उपाधि थी, ठीक है, अजातशत्रु की, अशोक की, कनिष्क की या हर्षवर्धन की। तो इसमें उपाधि पूछ रहा है किसने लिया था धर्मराज का सर्वप्रथम, तो अशोक ने, अशोक ने धर्मराज का भी उपाधि देवान, देवान नाम प्रिय और धर्मराज, ये सब किसके उपाधि हैं, अशोक के उपाधि हैं, ठीक है। अजातशत्रु, कनिष्क और हर्षवर्धन, ये जो हर्षवर्धन था ये किसका, राजा का उपाधि लेता, राजा का उपाधि लिया था। कनिष्क भी, कनिष्क तो बहुत सारे कनिष्क के उपाधि हैं, इसी प्रकार अजातशत्रु को की भी उपाधियां हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा सारनाथ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको आप दिमाग में छापो अपने। कह रहा है सारनाथ से प्राप्त, क्योंकि ये आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन है, सार्थ सारनाथ से प्राप्त अशोक के स्तंभ पर कौन सा पशु उत्कीर्ण है? तो पशु उत्कीर्ण नहीं है, ठीक है, आंसर है नहीं है। आप यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये भी एक गलती क्वेश्चन वहाँ एग्जाम हॉल में बच्चे गलती कर जाते हैं, कभी-कभी देखते हैं ऑप्शन में नहीं, उन्हें दिखता ही नहीं है, इतना तेज़ी से पढ़ते हैं। तो पहला है कुकुद मान यानी कुबड़ वाला वृषभ, दूसरा है हिरण, तीसरा है हाथी, चौथा है अश्व, ठीक है। तो अब एक तो इसमें क्या पूछा है, तो इसमें पूछा है जो सारनाथ के में से प्राप्त अशोक का स्तंभ हमें प्राप्त हुआ है, लघु स्तंभ, उसमें जो पशु उत्कीर्ण है यानी कि शीर्ष पर जो अभी बताए थे, शीर्ष पर जो यहाँ पे पशु उत्कीर्ण है वो कौन सा नहीं था इसमें चारों ऑप्शनों में से, वृषभ, हाथी, अश्व और कौन नहीं था? तो इसमें जो नहीं था वो हिरण नहीं था। चार कौन कौन थे? वृषभ थे, हाथी थे, अश्व थे और सिंह थे। देख लेते हैं इनके बारे में भी थोड़ा सा यहाँ पे हमने नोट्स लिया है। तो ये सारनाथ में किसने बनवाया था? ये अशोक का स्तंभ भी कहलाता है, सारनाथ का स्तंभ अशोक का स्तंभ भी कहलाता है। क्वेश्चन पूछता है जो सारनाथ का स्तंभ तीलियाँ हम कहाँ, जो 24 तीलियाँ हैं हमारे झंडे में, वो कहाँ से लिए हैं? तो सारनाथ के सारनाथ स्तंभ से या अशोक के स्तंभ से लिए, लिया गया है। तो बात कर लेते हैं सारनाथ के स्तंभ के शीर्ष पर सिंह सिंह शीर्ष सर्वोत्कृष्ट है, यानी कि सिंह शीर्ष बनाया गया जो सब, सब सबसे उत्तम कृष्ट का बनाया गया है। इसके चारों ओर सजीव सिंह पीठ से पीठ सटाए हुए चारों दिशाओं की ओर मुख किए हुए दृढ़तापूर्वक बैठे, यानी कि चारों तरफ सिंह यानी कि शेर ही सिंह ही बने हैं। और सिंहों के मस्तक पर महाधर्म चक्र स्थापित था। जो सारनाथ स्तंभ मिला है उनके शीर्ष पर जो सिंह बने हैं उनके मस्तक पर महाधर्म चक्र स्थापित था, जि, जिसमें मूलतः बत्तीस तीलियां थी, यानी कि जो बत्तीस तीलियां वाला ऐसे बन होता है, ठीक है, इस प्रकार से ऐसे बत्तीस तीलियां बांटी गई हैं। तो ये जो बना है ये उसी के मस्तक पर, ठीक है। तो सिंहों के नीचे चार चार चक्र बने हैं, ठीक है, जो जैसे मान लीजिए इस प्रकार से ऐसे बना है, इस पे शीर्ष बना है, ऐसे ऐसे करके, तो यहाँ पे इसके इधर इधर इधर, इधर साइड में जो हम दिखा रहे हैं, इधर साइड में आपको क्या चार और पशु मिले हैं, ठीक है, जो धर्म चक्र प्रवर्तन, ये महाधर्म चक्र है, क्या उसके मस्तक पे क्या है, महाधर्म चक्र स्थापित है। और धर्म चक्र प्रवर्तन के जो प्रतीक हैं ये चारों पशु हैं। ये चार पशु कौन क्या कौन कौन है देख लीजिए, इंपॉर्टेंट है, यही क्वेश्चन पूछा भी है।
गज, अश्व, बैल और सिंह, ठीक है, गज, अश्व, बैल और सिंह, यही चार स्थापित हैं। इसे अपने दिमाग में छाप लो। और दो, दो क्वेश्चन यहाँ से और देखना है कि महाधर्म चक्र किसके मस्तक पे है या महाधर्म चक्र हमें कहाँ प्राप्त होता है, तो सारनाथ पे, सारनाथ के, सारनाथ स्तंभ पे, या धर्म चक्र प्रवर्तन का जो प्रतीक है तो वो कौन से हैं, तो चारों पशु जो हैं वो धर्म चक्र के प्रतीक हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें कह रहा है, कुछ रहा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है अशोक के किस स्थान के अभिलेख को रानी का अभिलेख कहा जाता है। तो, तो इसमें क्वेश्चन जो है हमें क्या ध्यान देना है, जब आप वहाँ पर, पे सॉल्व करें ना तो आप यही ध्यान दीजिए क्वेश्चन के साथ में, जब जैसे जैसे आप क्वेश्चन पढ़िए तो जो मेन मेन शब्द है वहाँ पे आप टिक लगा लीजिए। जैसे अशोक के किस स्थान पर, यानी क्वेश्चन पूछ रहा है किस स्थान के अभिलेख को रानी, इसमें जो मेन क्वेश्चन है रानी का अभिलेख कहाँ से प्राप्त होता है या रानी का अभिलेख कहाँ कहा जाता है, किस अभिलेख को, किस स्थान के अभिलेख को, तो एक है धौली, दूसरा है कौशाम्बी, तीसरा है मास्की, चतुर्थ एक है गुर्जरा। तो अब एक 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 करके हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन में बात कर लेते हैं, जैसे धौली, कौशाम्बी, इसका जो आंसर है वो है कौशाम्बी। इसे रानी का अभिलेख कहा जाता है। क्यों? क्योंकि अशोक के इसी अभिलेख में इनके पत्नी का उल्लेख यानी करुवाकी जो नाम है, क्या इसे दिमाग में छाप लो, करुवाकी, करु, करुवाकी, क्या करुवाकी, इसे अपने दिमाग में दोस्तों छाप लो। करुवाकी ये किसमें मिला है, रानी का जो अभिलेख है वहाँ पे हमें देखने को इनका नाम मिलता है, इनके पत्नी का, ठीक है। और धौली में भी हमें इनके प्रशासनिक के बारे में चर्चा देखने को मिलती है। मास्की, मास्की बहुत इंपॉर्टेंट है, यह भी क्वेश्चन में बहुत पूछा गया है कि लघु शिलालेख हमें कहाँ से प्राप्त हुआ है, मास्की। और मास्की में ही सिर्फ ऐसा ही एक अभिलेख है जो जिसमें अशोक का नाम जो है अशोक के रूप में हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और सभी स्थानों पर कहीं पे देवान, देवान नाम प्रिय और उनके उपाधियों धर्मराज की उपाधि, इस सब प्रकार से संबंधित उसके अशोक के नाम उनके अभिलेखों में देखने को मिलता है। लेकिन जो मास्की अभिलेख है इसमें जो है, इसी में सर्वप्रथम हम देखते हैं कि अशोक का असली नाम अर्थात अशोक इसी में हमें देखने को मिलता है। गुर्जरा, गुर्जरा अभिलेख ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, गुर्जरा, गुर्जरा लघु शिलालेख, ठीक है, इसको भी एग्जामों में बहुत बार पूछा गया है, तो इसे अपने दिमाग में छाप लो। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी हाँ, अब ऑप्शन देखिए, क्वेश्चन देख लीजिए, कौन सी लिपियाँ अशोक के अभिलेखों में प्रयुक्त की गई हैं? ये चार लिपि हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हमेशा पूछा जाता है दोस्तों, ठीक है। तो ऑप्शन ए है ब्राह्मी, बी है ए में, ए में ही खरोष्टी, आरमाइक और ग्रीक, बी में खरोष्टी, ग्रीक, शारदा, ब्राह्मी दिया गया है, सी में देवनागरी, आरमाइक, ब्राह्मी, खरोष्टी और डी में ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक और देवनागरी। तो एक एक करके हम इसमें पहले इसका आंसर हम देख लेते हैं कौन सा है। तो अशोक के जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें विभिन्न जो अलग-अलग जितने भी अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें अलग-अलग लिपियाँ प्रयोग की गई हैं, ठीक है। जैसे कहीं पे आरमाइक और ग्रीक का प्रयोग किया गया है, कहीं पर आरमाइक, आरमाइक और यूनानी का, आरमाइक और खरोष्टी का प्रयोग किया गया है। तो अभी हम बात कर लेते हैं। तो इसमें जो ऑप्शन है ए सही है, क्या ए सही है? इसमें जो ऑप्शन है वो ए सही है। तो बात कर लेते हैं एक एक करके। तो इसमें ऑप्शन जो है बी सही है, इसको आप अपने दिमाग में एकदम छाप लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो चीज़ें हम बताने वाले हैं अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसे अपने दिमाग में अपने छापिए पहले। तो जो हम बात कर रहे हैं क्या, अशोक के बहुत सारे, अशोक के बहुत सारे ऐसे हमें क्या प्राप्त हुए हैं जिन पे अलग-अलग अभिलेखों पर अलग-अलग लिपियाँ हमें देखने को मिलती हैं। तो किस कहाँ पे क्या-क्या लिपि हमें देखने को मिलती है? आरमाइक और ग्रीक, आरमाइक और ग्रीक, ठीक है, आरमाइक और ग्रीक ये हमें कहाँ देखने को मिलता है? ये हमें सरेकुना गंधार के, गंधार के सरेकुना में हमें देखने को मिलता है। ये इंपॉर्टेंट है। ये लिपि कहाँ हमें देखने को मिलता है? आरमाइक और ग्रीक, तो सरेकुना, क्या स सरे सरे कुना, ठीक है, ये गंधार से मिला है ये अभिलेख। तो यहाँ पे जो इस अभिलेख का जो लिपि है वो आरमाइक और ग्रीक है, ठीक है। एक है सा ए कुना, क्या सा ए कुना, एक है सा ए, सा ए कुना, ठीक है, ये कन्हार से हमें मिला है। क्या ये अभिलेख हमें कन्हार से मिला है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोनों को। एक है सरे कुना क्योंकि कंफ्यूजन करने वाला है, एक है सरे कुना या इसी को बड़ा सा यहाँ पे उपयोग करता है, सा ए कुना है, ठीक है। तो ये, ये गांधार में सरे कुना प्राप्त है और साए कुना या सरे कुना वहाँ पे बड़े सा, बड़ा सा छोटा सा अंतर है, यही दो अंतर है और दोनों की जो स्थिति है अलग अलग है। जो छोटा सा सरे कुना स्टार्ट होता है वो हमें गांधार से मिला है और जो बड़ा सा से सा, सा, सरे कुना मिलता है वो हमें कहाँ से मिला है? वो हमें कन्हार से मिला है। तो कन्हार वाले में क्या प्राप्त है? आरमाइक और यूनानी, आरमाइक एवं यूनानी, ये जो अभिलेख है सार, सा, सा ए कुना या सारे कुना गन जो कन्हार से हमें मिला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभिलेख अशोक के इसी में, अशोक के अभिलेख एक ऐसा अभिलेख है जो अशोक का, जहाँ से हमें द्विभाषीय अभिलेख, द्विभाषीय, द्विभाषित रूप में वहाँ पे संकलन किया गया है, यानी कि उनके आज्ञाओं को लिखा गया है। दो भाषाओं का प्रयोग किया गया है, कौन कौन सा? आरमाइक और यूनानी। तो ये बड़ा सा वाले में आरमाइक एवं यूनानी, बड़ा सा वाले में, छोटे सा वाले में आरमाइक एवं ग्रीक। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे दिमाग में एकदम छाप लो। अब आगे बात करते हैं, इसमें कहा है कि अशोक के समय ज़्यादातर अभिलेख किस भाषा में लिखे गए हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है, प्राकृत, पाली, खरोष्ठ या संस्कृति। तो अशोक के समय जो उपयोग हुआ है, जो भाषा सबसे ज़्यादा, वो क्या है? प्राकृत है। क्या प्राकृत है? पाली जो भाषा प्रयोग किया गया है ये चंद्रगुप्त मौर्य के समय, ओ सॉरी ब्रह्म गौतम बुद्ध के समय जो भाषा था, यानी कि गौतम बुद्ध के समय जो साहित्य उपलब्ध थी वो पाली भाषा में। संस्कृत भाषा जो है, संस्कृत भाषा हमें देखने को मिलता है वेदों में, संस्कृत भाषा का उपयोग किया गया है। खरोष्टी भाषा जो है ये हमें अशोक के शिलालेख में खरोष्टी लिपि देखने को मिलता है। नेक्स्ट, अब आगे चलते हैं। धमेश बहुत इंपॉर्टेंट है। धमेश स्तूप स्थित है कहाँ पे है? सांची में, भरहुत में, सारनाथ में या झांसी में? तो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये इस प्रकार से देखो, यहाँ से एक क्वेश्चन ही आपको क्रम के अनुसार से भी पूछ सकता है कि सबसे पहले कौन सा आ, आ, स्तूप बना था। तो सबसे पहले इसमें अगर हम क्रम के रूप से यानी कालक्रम से रूप से देखें तो सबसे पहले सबसे पुराना सांची का स्तूप है। ठीक है, इसे दिमाग में घुसा लो। फिर उसके बाद सारनाथ का स्तूप बनता है, फिर उसके बाद भरहुत का स्तूप बनता है, फिर उसके बाद झांसी का स्तूप बनता है। तो ये धमेश जो स्तूप है ये कहाँ पे है? ये धमेश स्तूप, तो इसका जो ऑप्शन है क्या ऑप्शन है? भरहुत। जो धमेश प्राप्त है वे भरहुत से मिला है। तो अब आगे बात करते हैं, अशोक ने अपने किस शिलालेख में अटवी जातियों का, क्या अटवी जातियों का उल्लेख हमें मिलता है किस शिलालेख में? तो पांचवें, ग्यारहवें, बारहवें और तेरहवें। तो इसमें जो तेरहवां शिलालेख है इसी में अटवी जातियों का, पांच विदेशी राज्यों का, पांच देशी राज्यों के साथ साथ में कुछ अटवी राज, अटवी जातियों का यानी कि कुछ जनजातियों का भी उल्लेख मिलता है, जिसमें एक अटवी जनजाति थी। तो ये तेरहवें तेरहवें शिलालेख में ही हमें देखने को मिलता है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। धार्मिक सहिष्णुता से संबंधित बारहवां शिलालेख है क्या? बारहवां शिलालेख जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप हमारे इस lecture को देखना, हम जो एक सीरीज हमने चलाया है इससे संबंधित यानी कि history, एशियंट history से प्लेलिस्ट में आप जाइए, वहाँ पे बहुत अच्छे से आपको बताया गया है हर चीज़, सारा सब कुछ अभिलेख के बारे में। जैसे हम जिस जैसे हम किताबों में देखते हैं जो चीज़ें लिखा गया है उस प्रकार से ना क्वेश्चन पूछे पूछ के दूसरी तरीके से क्वेश्चन उसमें पूछता है। जैसे सजग एवं सक्रिय प्रशासन, जबकि वहाँ पे आप लूसेंट में या और सब किताबों में देखेंगे कि वहाँ पे सग, सम, सिर्फ प्रशासन के बारे में बोला है, तो सिर्फ सजग एवं सक्रिय नहीं लिखा है। तो सजग एवं सक्रिय प्रशासन किसके कौन सा उल्लेख करता है, तो छठा शिलालेख। तो इस प्रकार से अगर हम देखेंगे ना तो क्वेश्चन पूछता है, जबकि जिस प्रकार हमें किताबों में दिया गया है उससे संबंधित ना करके दूसरा शब्द डाल के क्वेश्चन वही पूछता है और बच्चे वहाँ समझ नहीं पाते हैं, गलत कर जाते हैं। तो इसीलिए हम सब वो वही शब्दों का उपयोग कर रहे हैं। ग्यारहवें शिलालेख और पाँचवें पाँचवें में पाँचवें में बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका चौथा शिलालेख कृषि से संबंधित है और पांचवा शिलालेख भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें धार्मिक बारे में भी थोड़ा कुछ बताया गया है। और ग्यारहवां शिलालेख भी इसी तरीके से इम्पॉर्टेंट है। आगे चलते हैं। बुद्ध धम्म और संघ के प्रति अशोक की प्रगाढ़ आस्था जो है उल्लेख किस अभिलेख में हमें देखने को मिलता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है तेरहवां अब से। तो इसमें क्वेश्चन हमें इसे डिकोड करना है, कह रहा बुद्ध धम्म एवं संघ के प्रति। तो पहला जो ये कोड करना हमें ये, यानी कि बुद्ध धम्म और संघ और के प्रति अशोक की जो प्रगाढ़ प्रगाढ़ आस्था था, यानी कि यही क्या है, यही बुद्ध के तीन रत्न हैं। बौद्ध के तीन रत्न क्या है, बुद्ध धम्म और संघ। ये ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, बौद्ध के तीन रत्न क्या है, बौद्ध बुद्ध धम्म और संघ। तो अशोक ने इसी को अपनाया था। तेरहवें शिलालेख के बारे में हम पहले से विस्तृत कर चुके हैं, इसी तरीके से छठवें शिलालेख में बा, बात कर चुके हैं। और चौथा शिलालेख में, चौथे शिलालेख में क्या है, इसमें रज, कुछ अधिकारियों की चर्चा की गई है। भ्राभु लघु शिलालेख में, भ्राभु लघु शिलालेख में ही ये बात किया गया, बुद्ध धम्म और संघ। भ्राभु लघु शिलालेख में इसका वर्णन है, बुद्ध धम्म और संघ का, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे दिमाग में छाप लो। आगे, अशोक का कौन सा शिलालेख पांच यवन राज्यों का राज्यों का धर्म प्रचारक को भेजने का वर्णन देता है? ऐसा कौन सा इसमें शिलालेख है जो हमें पांच यवन राज्यों के धर्म प्रचारकों को भेजने का वर्णन मिलता है? तो वही है, पहले भी बता चुके हैं, तेरहवां शिलालेख जो है उसी में ये चीज़ें दिया, दिया गया है। तो देखिए यहाँ से दो क्वेश्चन पूछा, क्योंकि पांच रवन यवन राज्यों का उल्लेख ऐसा पूछता है, एक दूसरा अब धर्म प्रचारक, तो क्वेश्चन यही डिकोड करना है। अब धर्म प्रचारक जो बच्चे नहीं पढ़े होंगे तो सोचेंगे किसमें दिया है धर्म प्रचारक। अब अगर यही पांच यवन से अगर वो जोड़ ले जाते हैं पांच यवन राज्य का उल्लेख, तो तुरंत आंसर वो पा जाएंगे। तो तेरहवां शिलालेख जो है, ठीक है, तेरहवां जो शिलालेख है उसमें ऐसा हमें देखने को मिलता है। आगे ये देखिए पांच जो विदेशी शासक हैं उनका उल्लेख दे, देख लीजिए, कौन कौन विदेशी शासक का उल्लेख है तेरहवें शिला हाँ तेरहवें शिलालेख में एक है सीरिया। सीरिया का राजा उस समय कौन था? एंटियोकस। तो ऐसा भी यहाँ से क्वेश्चन पूछता है, अशोक के समकालीन शासक कौन था? तो यही ऑप्शन दे देगा, एंटियोकस, टालमी द्वितीय, एंटीगोनस, मगस, अलेक्जेंडर। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं इसी तरीके से। तो सीरिया, एंटियोकस, मिस्र, टालेमी द्वितीय था उस समय। मकदूनिया का जो राजा एंटीगोनस, उसके बारे में भी चर्चा। सीरियन मगस और एपिरास का जो राजा था वो अलेक्जेंडर था। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पांच विदेशी राज्य हैं उस समय जो तेरहवें शिलालेख में वर्णित है। इसके साथ में इनके राजा का भी नाम हमने यहाँ पे लिख दिया है। तो हमें यह दिखाता है कि अशोक मौर्य साम्राज्य में, मौर्य साम्राज्य में विदेशी व्यापार स्थापित था। हमें यहाँ से ये जानकारी भी देखने को मिलता है। और पांच भारतीय जो राज्य थे देख लीजिए यहाँ पे, ओ सॉरी चार भारतीय राज्य, तो चोल, केरल पुत्र, पांड्या और सत्यपुत्र। वैसे पांच भी है तो पांच वही एक और अभी है, ठीक है, सुवर्ण, सुवर्ण करके है, उसके बारे में नहीं लिखे हैं। तो चोल, केरल पुत्र, पांड्या और सत-, सतीय पुत्र जो है ये हमें उल्लेख देखने को मिलता है। आगे, आगे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसमें कह रहा है बात ये किए थे देवान प्रिय की उपाधि किसने धारण की थी? तो ऑप्शन अशोक और दशरथ, संप्रति, बृहद्रथ, ये चार हैं। तो पहले भी उपाधि के बारे में ये ऑप्शन आ चुका है, लेकिन इसमें देखिए और नाम दे के पूछ लिया। अगर आपको अच्छे से पता है तब आप यहाँ पे जरूर आंसर आप कर ले जाएंगे। इसका ऑप्शन जो है पहले का केवल एक, दूसरे बी में एक दो, सी में एक तीन, डी में एक दो तीन चार, यानी कि सभी सही हैं। तो एक एक कर अशोक ने और दशरथ ने, ये दोनों क्या है, देवान प्रिय के उपाधि लिए थे। तो इस प्रकार ऑप्शन इसमें बी सही है। बृहदत्त अंतिम मौर्य साम्राज्य का शासक था, इसे पुष्यमित्र शुंग ने इसे, इसी का मंत्री जो था इसको मार के राजगद्दी स्थापित किया, शुंग वंश का स्थापना किया। संप्रति ये बृहदत्त के पहले और दशरथ के बाद का राजा है संप्रति, ठीक है। आगे बात करते हैं, निम्नलिखित में से किस स्रोत से विदित होता है कि कलिंग में अशोक ने घमासान युद्ध किया? तो कौन सा तेरहवां शिलालेख है? ऑप्शन इसमें देखना ही नहीं है, लेकिन देखिए किस प्रकार से दिया है आपको कंफ्यूज करने के लिए, इतना लंबा दे दिया, फिर उसके बाद ऑप्शन भी इतना प्रकार का दे दिया। बच्चे जो अगर थोड़ा सा अच्छे से जिनका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है वो यहीं पे गलती कर जाएंगे, तो सोचने लगेंगे दीपवंश में दिया एक नहीं दिया है, अच्छा हो सकता है एक दो में दिया हो, केवल दो में, तो ऑप्शन वहीं पे गलत कर जाएंगे। लेकिन सिर्फ आपको यही याद रखना है, कलिंग का जो घमासान युद्ध है वो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ तेरहवें शिलालेख के बारे में सिर्फ हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और एक जगह हमें देखने को मिलता है, लेकिन इसमें वो लघु शिलालेख है। क्या वो लघु शिलालेख है जो हमें जानकारी देता है, बाकी और किसी जगह पे हमें पीछे ये क्वेश्चन हमने पहले भी व्याख्या कर चुके हैं। आगे, आगे बात करते हैं, कह रहा निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य के गुजरात में सम्मिलित होने का प्रमाणिक सूचना सूचना प्रदान करता है? तो यहाँ पे क्वेश्चन समझना इंपॉर्टेंट है। चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य से, साम्राज्य में एक प्रांत था क्या? गुजरात। गुजरात में कौन सा ऐसा प्रमाणिक सूचना हमें मिलता है जो चंद्रगुप्त मौर्य के साक्ष्य का हमें जानकारी देता है? तो कौन सा अभिलेख है देख लेते हैं, चारों में ऑप्शन देख लेते हैं एक एक करके। अशोक के शिलालेख, शिलालेखों का गिरनार संस्कर जो, जो है, रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख, मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम। तो ये चार ऑप्शन है। तो इसमें जो सही है वो रुद्रदामन का जो जूनागढ़ अभिलेख है, ठीक है, जूनागढ़ अभिलेख, क्या जूनागढ़ अभिलेख, उसी के बारे में यहाँ पे हमें चर्चा देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि इसी समय जो एक झील थी, ठीक है, तो इनका चंद्रगुप्त मौर्य का ही एक सामंत था जो कौन था, एक देवगुप्त ऐसे कुछ नाम करके था, उसी ने उस झील का दोबारा निर्माण करवाया था। तो ऐसा हमें रुद्रदामन जूनागढ़ अभिलेख में देखने को मिलता है। मुद्रा राक्षस, मुद्रा राक्षस में हमें मौर्य के मौर्य का साक्ष्य हमें तो देखने को मिलता है, लेकिन ये नहीं बताता है कि वहाँ पे गुजरात का, क्योंकि मुद्रा राक्षस में ही बताया गया है। क्या मुद्रा राक्षस में कहा गया है कि चंद्रगुप्त यानी कि मौर्य की जो उत्पत्ति है वो वृषण यानी कि मौर्य जो थे वो शूद्र थे। क्या शूद्र थे? पुराणों में, पुराणों में और मुद्रा राक्षस, ठीक है, और कुछ लोग, लोग और कुछ ऐसे साहित्य हैं जिनमें मौर्य को शूद्र कहा गया है। और देवी चंद्रगुप्तम ये भी इन्हीं से संबंधित हैं, उन्हीं की पत्नी है जो चंद्रगुप्त यानी कि चंद्रगुप्त के समय। और गिरनार अभिलेख ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हम अपने lecture में बता चुके हैं। आगे इसमें कह रहा है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप अपने दिमाग में तुरंत के तुरंत छापना। अब इसमें कैसे कोड करना, यूनानी रोमन साहित्य यानी कि विदेशी के बारे में सेंड्रोकोटस का समीकरण किसने चंद्रगुप्त मौर्य से की है, तो इसको क्वेश्चन को समझना है। सेंड्रोकोटस का समीकरण किसने चंद्रगुप्त मौर्य से की है, यानी कि जो यूनानी रोमन साहित्य हमें प्राप्त हुआ है उस समय, अभी हम पीछे बात किए कि यूनानी शासक एंटियोकस जो था तो उसके भी राजदूत यहाँ पे आए थे, यहाँ से कुछ राजदूत यूनान में भी गए थे, तो उनके लेखों में क्या चंद्रगुप्त मौर्य का नाम लिखा है, सेंड्रोकोटस नाम लिखा गया है, सेंड्रोकोटस नाम लिखा गया है। तो उसको किसने बार सर्वप्रथम मिलान किया कि ये सेंड्रोकोटस ही जो, जो सेंड्रोकोटस है वो चंद्रगुप्त मौर्य ही है। तो ऑप्शन है D R Bhandarkar, Alexander Cunningham, R P Chandra, Chanda और विलियम जोन्स। तो इसमें ऑप्शन डी सही है। विलियम जोन्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्होंने ही क्या बोलते हैं सेंड्रोकोटस नाम बताया कि चंद्रगुप्त मौर्य का नाम सेंड्रोकोटस है। ये अपने दिमाग में छाप लो, जो बोले उसे भी अपने दिमाग में एकदम सुनते रहो, बढ़िया से क्लियर करते रहो कॉन्सेप्ट को। अगला क्वेश्चन है, किस अभिलेख में अशोक ने चारों, चारों में कुछ रियासतों का घोषणा की घोषणा की है? तो यानी कि चारों में रियासतों की घोषणा किया है उसने, तो किसमें किया है अपने रियासत के? तो लुम, आप बात करते हैं तेरहवें शिलालेख में, पहले भी बता चुके हैं, चार जो हैं, चार का वर्णन किया गया है तेरहवें शिलालेख में। और लुम्बिनी स्तंभ अभिलेख में इसमें पहले ही बता चुके हैं इसके बारे में व्याख्या। बलि और भाग, बलि को समाप्त किया गया, भाग का एक बटा आठ बटा भ्राबू बैराज, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से हमें क्या अभी पीछे ये क्वेश्चन में इसका हम व्याख्या कर ही चुके हैं, ठीक है। ब्राबू, ब्राबू बैराज अभिलेख लेख में लघु शिलालेख सासाराम, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे अशोक के प्रस्तर स्तंभों पर यूनानी शासकों का जिस क्रम से उल्लेख हुआ है उसी क्रम में व्यवस्थित की। तो यहाँ पे भी हमें डिकोड ही करना है, पूछ रहा है तो उसी क्रम में, यानी कि अशोक के जो स्तंभ लेख हमें तेरहवें में मिला है उनको एक क्रम से हमें यहाँ पे उनके शासकों को लगाना है। तो ऑप्शन ए है सिकंदर, बी है एंटियोकस, सी है एंटीगोनस, डी क्या है टालमी। तो इसमें जो सबसे पहले चर्चा मिलता है हमें एंटी एंटीओकस का मिलता है, ठीक है। फिर उसके बाद टालमी का उल्लेख देखने को मिलता है, फिर उसके बाद एंटीगोनस का, फिर उसके बाद सिकंदर का देखने को मिलता है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सभी बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो इसमें बी, डी, सी और ए, इस प्रकार से ऑप्शन हम देख लेते हैं कौन सा सही है। बी डी सी ए कौन सा किसमें है, B D, B D C A, इसी में ऑप्शन सी इसका सही है। नेक्स्ट, नेक्स्ट में कहा गया है कि श्रीलंका के उस राजा का नाम हमें बताना है। तो क्वेश्चन हमें डिकोड करना है, श्रीलंका का राजा है किस काल में, चंद्रगुप्त मौर्य अशोक के काल में। तो अशोक का जिसे हमें समकालीन, यानी कि अशोक का समकालीन कौन राजा था जो श्रीलंका में उस समय था, ऑप्शन दे लेते हैं अभय, देवान, देवान पिया, पिया, देवान, देवान मिम पिया और तिस्सा और मुतासिवा और पंकदुला, ठीक है। तो चार ऑप्शन है, इसमें ऑप्शन जो है बी सही है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे दिमाग में छाप लो। अब इसमें कह रहा है अट्ठारह सौ सैंतीस ईस्वी में, कब, अट्ठारह सौ सैंतीस ईस्वी में, बहुत इंपॉर्टेंट है, अट्ठारह सौ सैंतीस ईस्वी में खोज किए शासकों में से एक शासन जिसमें उसने लेखकों का नाम सम्राट अशोक प्रियदर्शी दिया गया हुआ है। तो पहले भी बात कर चुके हैं, जो अशोक का सिर्फ एक ही शिलालेख है मस्की, क्या मस्की अभिलेख जो है उसी में सिर्फ अशोक का नाम प्रियदर्शी अशोक लिखा, अशोक का नाम प्रियदर्शी अशोक लिखा गया है, ठीक है। पूर्ण रूप से प्रियदर्शी अशोक का नाम ये मस्की अभिलेख में लिखा गया है। सारनाथ अभिलेख में यहाँ पे वो, यहाँ से हम क्या लिए हैं भारत में, तो जो तीली है यानी कि जो झंडा है हमारा राष्ट्रीय झंडा जो है उसका जो बीच में तीली बना है वो सारनाथ शिलालेख से लिया गया है। और मनसेरा, मनसेरा गिरनार, गिरनार बहुत भी इम्पोर्टेंट है, यहाँ से भी हमें पहले भी इसका व्याख्या कर ही चुके हैं, यहाँ पे क्या व्याख्या करें। अब कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन में किस, किस मौर्य स्तंभ या किन स्तंभों पर शीर्ष का सिंह यानी सिंह पर सिंह शीर्ष है, सिंह शीर्ष का है, यानी कि, कि कौन सा ऐसा स्तंभ शीर्ष है जिसपे शीर्ष पर सिंह बना हुआ है। तो देख लेते हैं सारनाथ स्तंभ, सांची स्तंभ और कोलुआ स्तंभ, लौरिया नंदनगढ़ स्तंभ। तो इनके बारे में हम एक एक करके चर्चा कर ही चुके हैं दोस्तों। इन सभी में क्या, इन सभी पर इनके शीर्ष पर क्या बना है, सिंह ही बना है। चारों ऑप्शन ही सही है, एक दो तीन और चार, यानी कि डी ऑप्शन सही है। इसके बारे में पहले भी हम व्याख्या कर ही चुके हैं। अब अगला क्वेश्चन है, थोड़ा सा जुकाम हो रहा है दोस्तों। इसमें कह रहा है कि अशोक ने अपने किस शासकीय वर्ष में लुम्बिनी की यात्रा की। तो पहले भी बात कर चुके हैं, 20 वर्ष के जब राज्याभिषेक के 20 वर्ष हुआ उसी उपरांत उसने लुम्बिनी की यात्रा, यात्रा की और वहाँ पे कर को कम किया, भाग के कर को बलि को समाप्त किया। और नौवें वर्ष, बारहवें वर्ष, छब्बीसवें वर्ष ये अलग अलग हैं। और धर्म, धर्म शब्द का रूपांतरण धम्म संबंधित है, ये इंपॉर्टेंट है। संस्कृत भाषा में, पाली भाषा में, प्राकृत भाषा में या अपभ्रंशक भाषा में, तो इम्पोर्टेंट है, ये प्राकृतिक भाषा में था। क्या धम्म शब्द का जो रूपांतरण है, धम्म जो है इसी को धर्म पहले कहते थे, ये प्राकृत भाषा में क्या कहते थे, धम्म, ठीक है। धर्म को प्राकृत भाषा में धम्म कहते थे। तो प्राकृत भाषा का ही रूपांतरण धर्म है, अर्थात धम्म का ही रूपांतरण धर्म है, ठीक है। आगे बात करते हैं, इसमें कह रहा सूची एक और सूची दो का मिलान करना है इसमें, और कह रहा तो सूची फर्स्ट और सूची सेकंड में क्या क्या दिया है इसके बारे में हम देख लेते हैं। सूची फर्स्ट में तीसरी बौद्ध संगीत में नियुक्त, यहाँ पे एक क्वेश्चन आपको और नए नया मिल रहा है, तीसरी बौद्ध संगीत में नियुक्त धर्म प्रचारक। यहाँ से ये क्वेश्चन, एक क्वेश्चन यहाँ से आपको पूछेगा दोस्तों कि ये लेटेस्ट क्वेश्चन अपने दिमाग में एकदम छाप लीजिए। पूछेगा ये कि किस बौद्ध संगीत में अशोक ने धर्म प्रचारकों को दूसरे अपने, अपने पड़ोसी राज्य और विदेशों में भेजा, तो कौन सा बौद्ध संगीत था वो तीसरा बौद्ध संगीत जो हुआ था वो तीसरे बौद्ध संगीत में धर्म प्रचारक को भेजता है और अलग-अलग क्षेत्र में। देख लेते हैं कौन-कौन सा।
मध्यम, मध्यंतिक, मध्यंतिक जो था वो कश्मीर में, क्या कश्मीर या गंधार में ये भेजा गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हमने चंद्रगुप्त यानी कि इसमें गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म में इसका हमने इस, इस सभी सूचियों का बहुत अच्छे से वर्णन किया गया है। ये सूची किसमें हमें देखने को मिलता है, जो सिंहली, सिंहली अनुस्मृतियाँ हैं, अर्थात श्रीलंका के जो वेद हैं उनमें देखने को मिलता है। उसका एक ग्रंथ है महावंश, क्या महावंश में ये सूची हमें देखने को मिलता है धर्म प्रचारक, ठीक है, उसी में लिखा गया है तीसरी बौद्ध संगीत के दौरान अशोक ने धर्म प्रचारक, कुछ धर्म प्रचारकों को दूसरे जगह पे या दूसरे क्षेत्रों में भेजा धर्म प्रचार के लिए, ठीक है। तो किसमें ये सूची मिला है धर्म प्रचारक के नियुक्त का, तो महावंश में। मज्ज मध्यंतिक जो है ये कश्मीर और गंधार गया था, इम्पॉर्टेंट, ठीक है। महाधर्म रक्षित इम्पॉर्टेंट महाराष्ट्र, तो इसमें महाधर्म रक्षित, ठीक है, महाधर्म, महाधर्म क्या, महाधर्म किससे, महाराष्ट्र से, ठीक है। तो ऑप्शन, और उसके बाद सोन और जो ये उत्तर है, ठीक है, और महारक्षित, महारक्षित ये योन्स में गया था, सोन और उत्तर सुवर्ण भूमि में, सुवर्ण भूमि में गया था। तो ऑप्शन देख लेते हैं इसका क्या क्या, पहले का पहला सही है, दूसरे का, दूसरे का क्या सही है, महारक्षित चौथा, और तीसरे का दूसरा। देख लेते हैं एक एक करके कौन सा है, पहले का पहला और दूसरे का चौथा और तीसरे का दूसरा और, और चौथे का तीसरा, चौथे का तीसरा, ठीक है, यानी कि सोन युवा उत्तर का सुवर्ण भूमि, सोन और उत्तर को कहाँ भेजा गया था, सुवर्ण भूमि में भेजा गया था। कहाँ, सुवर्ण भूमि में। और महारक्षित को योन में भेजा गया था। और महाधर्म रक्षित, महाधर्म संबंधित है, जो धर्म प्रचारक थे महाधर्म रक्षित, ये महाराष्ट्र से संबंधित है। इसे अपने दिमाग में छापो। इसका जो ऑप्शन है बी सही है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हमारा lecture देखे हैं, नहीं देखे हैं तो जाके प्लेलिस्ट में आप हमारे lecture को देख सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जाता है, ये सब हमने वहाँ पर व्याख्या किया है। किस शासन ने अपने देवताओं, अपने को देवताओं का प्रिय कहला, वह कौन सा शासक है, ये क्वेश्चन डिकोड करना है। सबसे पहले क्या पेन चलाना है, किस शासक ने अपने को, ठीक है, अपने को देवताओं का प्रिय कहलाया, तो इसमें ऑप्शन सही है सी, अशोक ने कहा था। और चंद्रगुप्त जो थे वो विक्रमादित्य की उपाधि लिए थे, ठीक है। इसी प्रकार समुद्रगुप्त जो थे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका भी उपाधि है क्या, चक्र चक्रवर्ती सम्राट जो है, चक्रवर्ती सम्राट ये समुद्रगुप्त और कनिष्क ने भी इसी प्रकार लिया था। आगे क्वेश्चन, अशोक सम्राट अशोक ने कलिंग को कब विजित किया, ठीक है, तो ये क्वेश्चन पहले भी हो चुका है। कब विजित किया था कलिंग को, राज्याभिषेक के आठवें वर्ष कलिंग को विजित किया था, ठीक है, दिमाग में घुसा लो।
बराबर पर्वत क्षेत्र में अशोक के दानों से लाभान्वित होने वाला कौन था? तो बराबर पर्वत क्षेत्र। दूसरा हमें अशोक पे तीसरा लाभान्वित होने वाला कौन था? ठीक है, जो अशोक ने जो दान दिया था तो उससे लाभान्वित होने वाला कौन था? तो आजीवक संप्रदाय था। और इसी तरीके से कौन? दशरथ जो था, यानी कि अशोक के बाद का जो राजा है मौर्य काल का, मौर्य काल से ही संबंधित है राजा था, वो बराबर यानी कि नागार्जुन पहाड़ियों को आजीवकों को दान दिया था, नागार्जुन पहाड़ियों पहाड़ी का। नागार्जुन पहाड़ी जो है वो आजीवकों को किसने दान दिया था? दशरथ ने दिया था। आगे सो अशोक, पहला इसमें अशोक पे पेन चलाना है कि इन प्रधान शिला शासनों में कौन सा धम्म का विवरण और सारांश प्रस्तुत करता है। इंपॉर्टेंट है, तो धम्म के बारे में हमें यहाँ चर्चा कर रहा है, पूछ रहा है कि सबसे विस्तृत जो हमें धम्म के बारे में चर्चा देखने को मिलता है कहाँ मिलता है? तो सिंपल सी बात है, आपको तेरहवें ही शिलालेख में देखने को मिलता है। आगे अब इसमें पेन चलाना है कहाँ इस क्वेश्चन में, अशोक पहला के शासनकाल में सुराष्ट्र का गवर्नर था, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस अगर हमारे lecture आप नहीं देखें तो जाके देख लीजिए, उसमें हम सुराष्ट्र जितने भी प्रांत हैं उनके जो उस समय अशोक से के समकालीन जो या अर्थात हम ये कह लें कि युवराज जो थे और उस समय समकालीन जो विदेशी राज राजा थे और समकालीन देसी राजा थे, सभी के बारे में हमने विस्तृत वर्णन किया है। तो अशोक के शासनकाल में सुराष्ट्र जो प्रांत था वहाँ का गवर्नर कौन था पूछ रहा है, वहाँ का गवर्नर कौन था तो पूछ रहा है ऑप्शन में। अब बात कर लेते हैं तुषा पाठक, तुषाठक, ठीक है, और सु सुविकास, सुविशाख, ठीक है, त्राम लिप्त, अरिकामेडु। तो इसमें जो ऑप्शन है ऑप्शन ए सही है। और ये त्राम लिप्त जो है ये ऑप्शन है दोस्तों, ए, एक जगह स्थान है, अरिकामेडु भी एक स्थान है, और सुविकास सुविशाख जो है ये एक अलग नाम है, यानी कि ये मनुष्य व्यक्ति का नाम है, बाकी ये स्थान का नाम है। अगर कॉमन सेंस भी आपके पास होगा दिमाग में तो आप इस आंसर को लगा सकते हैं, क्योंकि सुराष्ट्र जो है एक राज्य क्षेत्र है, वहाँ का गवर्नर पूछ रहा है, तो त्रामलिप्त तो कोई नाम नहीं है, ये एक जगह का नाम है। अरिकामेडु भी एक जगह का नाम है। अगर ये चीज़ें आपके दिमाग में है तो इसको आप कॉमन सेंस भी, कॉमन सेंस का यूज करके इसका ऑप्शन लगा सकते हैं। तो यही सब चीज़ें आपको सीखना है, यही सब सीख सीखे रहेंगे तो आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे एग्जाम हॉल में, और नहीं सीख पा रहते हैं तो गलतियां बहुत होती है। अगला, मौर्य मौर्य काल में भवनों का निर्माण लकड़ी से होता है, इसका पुरातात्विक प्रमाण मिलता है कौशाम्बी में, कुम्हार से, अतरंजी खेड़ा से, तक्षशिला से। ये आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बिहार के कुम्हार से, जो बिहार पीसीएस के बच्चे होंगे इसे दिमाग में ठूंस ले, कुम-, बिहार के कुम्हार से क्या मिला है हमें, लकड़ी के भवन मिले हैं। तो इस प्रकार हम ये विचार करते हैं कि मौर्य काल में लकड़ी के भवन बनाए जाते थे। अतरंजी खेड़ा ये क्या है, अतरंजी खेड़ा जो है यहाँ यानी कि ये यहाँ से तांबा निकाला जाता था, ये राजस्थान में है। तक्षशिला जो है ये किससे संबंधित है? तक्षशिला, तक्षशिला जो है ये चाणक्य से संबंधित है, ठीक है। तक्षशिला यहाँ के अध्यक्ष थे, तक्षशिला के अध्यक्ष कौन थे? चाणक्य थे। कौशाम्बी जो है ये भी यहाँ पे, यहाँ पे लघु शिलालेख मिला है, ठीक है। या रानी अभिलेख जो है कौशाम्बी से हमें देखने को मिलता है। आगे आगे अब ये इम्पोर्टेंट है, इसको भी आप देख लीजिए। इसमें कथन ए और आर दिया गया है, दूसरा, ठीक है, एक एक करके। कथन ए में पाँचवीं शताब्दी में फाह्यान ने अपनी भारत यात्रा के क्रम में यह विवरण दिया कि देश में कोई भी संभ्रांत व्यक्ति मांसाहारी, मांसाहार नहीं करता था। सेकंड में कह रहा है कि अशोक, आर में अशोक ने जो स्वयं जीव जंतुओं के प्रति अहिंसा का सिद्धांत कठोरता से मानता था, प्रथम शिलालेख में इसका वर्णन है, पशुओं की बलि पर प्रतिबंध लगा दिया था और भोजन के लिए पशु वध का नि-, को नियम नियंत्रित कर दिया था। तो इसमें कह रहा है क्या दोनों सही हैं? तो जो अशोक है वो अलग है और फाह्यान जो है, कौन? फाह्यान जो है ये भी अलग है, इसके दोनों के काल अलग अलग हैं। तो कथन ए और आर एक दूसरे की व्याख्या कर ही नहीं सकते हैं। दूसरा, दूसरा अब हम देख लेते हैं क्या ये दोनों कथन सही हैं। तो हाँ, ये प्रथम जो है फाह्यान ये भी कथन सही है और दूसरा जो कथन है तो ये भी सही है। तो इसमें जो ऑप्शन होगा, ऑप्शन ये होगा कि कथन और कारण आर यानी कि दोनों सही हैं, किंतु ए जो है ए की सही व्याख्या आर नहीं है, यानी कि ए जो है आर की व्याख्या नहीं कर रहा है, आर जो है ए की व्याख्या नहीं कर रहा है और दोनों सत्य भी हैं, ठीक है। बी ऑप्शन सही होगा। इसे दिमाग में एकदम लगा ले, ऐसे क्वेश्चन आता है और बच्चे वहीं पे कंफ्यूज कर जाते हैं, समझ भी नहीं पाते हैं किस प्रकार कथन और कारण का हमें क्वेश्चन लगाना है। तो इसी प्रकार से कथन कारण का क्वेश्चन हम लगाते हैं। दक्षिण भारत के किस के निम्नलिखित में से किन स्थलों में चौदह घोषणा घोषणाओं वाला अशोककालीन शिलालेख पाए गए हैं? तो यहीं यहीं पे पेन चलाना है। ऑप्शन देखिए बहुत ढांसू क्वेश्चन है, अगर ये आप सभी बढ़िया से एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर किए होंगे तभी ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाएंगे। कह रहा है एररगुडी आंध्र प्रदेश, राजुल मंडगिरी आंध्र प्रदेश, मास्की कर्नाटक और सता सत्र सत्रती कर्नाटक। तो इसमें जो ऑप्शन सही है यानी चौदह घोषणाओं वाला, उसमें एक शिला एक कुछ ऐसे शिलालेख हैं जिसमें चौदह चौदह घोषणा पर चौदह लाइनें यानी चौदह घोषणा की गई है, चौदह विषयों के बारे में बताया है। कुछ अशोक के ऐसे अभिलेख हैं जिसमें सात घोषणाओं वाला है। तो ये सब हम अपने lecture में बात कर चुके हैं। तो इसमें जो ऑप्शन है ए और सी, देख लेते हैं ऑप्शन कौन सा है, ए और सी, इसमें ऑप्शन सी सही है, यही इसमें सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसे अपने दिमाग में छाप लो, क्योंकि ये सब क्वेश्चन जो है ये एनालिसिस वाले क्वेश्चन थे। इसी प्रकार से किस अभिलेख में इलिसा, क्या इसला, इसला नामक नगर का उल्लेख है अशोक के, ठीक है। तो यहीं यहीं पे आपको पेन चलाना है। मास्की, नेत्तूर, हैं, उडेगोलम और सिद्धपुरम। तो इसका जो ऑप्शन है तो सिद्धपुर अभिलेख जो प्राप्त हुआ है अशोक का, वहाँ से इसला नामक नगर का उल्लेख हमें देखने को मिलता है। मास्की के बारे में पहले भी हम उल्लेख कर चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या, यहाँ पे अशोक का नाम प्रियदर्शनी, प्रियदर्शनी, ठीक है, लिखा गया है, प्रियदर्शनी अशोक लिखा गया है मास्की में। आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें कह रहा मौर्य, भारत का मौर्य राजवंश वर्तमान में नेपाल के निकट, नेपाल के क्षेत्र के निकट रूप में संबंधित था। अशोक महान की एक पुत्री ने वहां के अभिजात वर्गीय एक व्यक्ति से विवाह किया था। तो ऑप्शन जो है इसके, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कथन ए और आर, यानी कि जो, क्योंकि ये कह रहा है, अभी कहेगा व्याख्या, ए की व्याख्या आर करता है, ठीक है। तो आर किसकी व्याख्या करता है, ए की, ऐसा ऑप्शन में दिया रहता है। तो हम देखते हैं आर जो है इसको पूर्ण कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे हम देखते हैं क्या, नेपाल की बात की गई है, ठीक है। नेपाल मौर्य साम्राज्य में इसमें नेपाल की बात, यानी कि कह रहा है नेपाल के निकट ही संबंधित है। और अशोक की यहाँ की पुत्री विवाहित से संबंधित बता रहा है कि अशोक की पुत्री का विवाह नेपाल के एक अभिजात वर्ग में हुआ था, तो ये सही बात है। और व्याख्या भी कर रहा है, तो ए और आर दोनों सही है, तथा आर एक ए की व्याख्या, ए की सही व्याख्या आर करता है, ए ऑप्शन सही है। इस प्रकार से आप क्वेश्चन करेंगे तो कथन कारण वाला क्वेश्चन बहुत आसानी से होता है। निम्नलिखित को कालक्रम के अनुसार सजाइए, यानी कि तिथि, तिथि अनुसार इसे सजाना है। और कूट का उपयोग हमें यही करना है। कलिंग युद्ध और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, चाणक्य और कनिष्क। तो सबसे पहले इसमें हम देखते हैं, सबसे पहले चाणक्य थे, ऑप्शन सी, उसके बाद कलिंग युद्ध हुआ बी, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद क्या होता है, पहले सी है, फिर उसके बाद, उसके बाद कौन आता है, उसके बाद हम दोस्तों देखते हैं आएगा डी आएगा, कनिष्क आएगा, फिर उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य आएगा। तो ऑप्शन इसमें बी सही है। स-, इन, इनका काल इसी प्रकार है, ये चंद्रगुप्त मौर्य से संबंधित है, कलिंग युद्ध अ-, अशोक से संबंधित है, तो अ-, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद अशोक कलिंग युद्ध करता है, उसके बाद कनिष्क संबंधित है अठहत्तरवें यानी कि चतुर्थ बौद्ध संगीत जो है, और चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ये गुप्त काल से संबंधित है। इस प्रकार सबका क-, कालक्रम अलग अलग है, ऑप्शन डी से बी सही है। अगला क्वेश्चन है, अशोक का समकालीन सिंहल नरेश कौन था? पहले ही ये क्वेश्चन सिंहल, ये सिंहल या श्रीलंका, ठीक है, इसी को सि-, सिंहल अनुश्रुति, यही श्रीलंका का ही ग्रंथ है महावंश। तिस, क्या तिस सही है। अब आगे बात कर ले, इसमें कह रहा है प्राचीन भारत, प्राचीन भारत में निम्नलिखित किस शासक ने जैन धर्म, कौन सा शासक था जिसने जैन धर्म को स्वीकार कर संन्यास लिया था? तो वो चंद्रगुप्त मौर्य था। ठीक है, ये स्थूलभद्र के साथ चंद्रगुप्त मौर्य क्या है, दक्षिण भारत चला गया अपने अंतिम वर्षों में, यानी कि मृत्यु के समय में, अंतिम वर्ष में स्थूलभद्र से दीक्षा लेकर संन्यास ग्रहण करके दक्षिण भारत में जा, कहाँ, दक्षिण भारत के श्रवणबेलगोला में जाके उपवास करके वहाँ अपने संलेखन या निर्वाण को प्राप्त किए। यानी कि जो जैन धर्म में मृत्यु, मृत्यु जो शब्द है वहाँ पे मृत्यु के लिए संलेखन या निर्वाण का, निर्वाण, ठीक है, शब्द का प्रयोग किया जाता है। बिंबसार, पुष्यमित्र, हर्ष सब ये अलग अलग काल से संबंधित है। अब कह रहा है मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को सात वर्गों में विभाजित किया, द्वितीय वर्ग कौन था इसमें? तो व्यापारी, योद्धा, कृषक, दार्शनिक एवं शिक्षक। दूसरा जो था इसमें कृषक था, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसको भी हमने सातों वर्गों का अध्ययन करवाया है अपने lecture में। आगे इसमें कह रहा है कथन में भारत का मौर्य साम्राज्य, मौर्य राजवंश वर्तमान नेपाल क्षेत्र में, वही बात है, ये पीछे वाला क्वेश्चन तो इसको हम छोड़ देते हैं दोस्तों। इसी के साथ ये lecture समाप्त होता है। नमस्कार, जय हिंद।